अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? तो अभी मैं असर की नमाज़ पढ़ी और मैं आ गई अपने किचन में। किचन ये ना दो दिन पहले ही मैं घी निकाली थी, घी निकाल के ना मैं रख दी थी और उसको ना थोड़ा सा काम में बिज़ी हो तो उसको ना ध्यान नहीं दी मैं। तो फिर मैं बोली क्यों ना अभी ना इसको हल्का सा गर्म करके मतलब वो जम गया था, ठंड भी है तो फिर से इसको हल्का सा गर्म करके मैं ना इसको निकाल रही हूँ और इसको रख दूँगी। घी अच्छा ही निकल गया, एक डेढ़ महीने का है ये, डब्बे में था घी तो अच्छा ही काफ़ी निकल गया, डेढ़ पाव जैसे निकल गया तो अच्छा हो गया। हालांकि ज़्यादा दूध नहीं है, दूध सिर्फ आधा लीटर ही है, लेकिन आधा लीटर में ना मलाई बहुत अच्छी निकल गई।
आज मैं करने वाली हूँ आप सबसे कुछ बात, मेरी बात थोड़ा ध्यान से सुनेंगे। मैं सोची वॉइस ओवर में क्यों ना बोल दूँ, ऐसे मैं फेस दिखा के बोल सकती हूँ, बट मैं सोची वॉइस ओवर में ही बोल देती हूँ। मुझे क्यों है ऐतराज़ चार शादी पे? तो हाँ, मुझे है ऐतराज़। आजकल की जनरेशन जो चार शादी का बहुत डंका पीटते हैं ना, उस पर मुझे ऐतराज़ है। ये चार शादी शादी नहीं, फालतू है। उन लोग का अपना ही रहता है स्वाद, अपने मतलब ही। एक वाइफ से, अपनी बीवी से मन भर जाता है, फिर दूसरी लड़की अच्छी लगने लगती है बाहर वाली, उसको इतनी अच्छी लगती है। और जब ये सब बातें करो तो फिर चार शादी का हमारे शरीयत में है, हमें अल्लाह ने इजाज़त दी है, हम कर सकते हैं, तुम्हारी कोई इजाज़त की ज़रूरत नहीं है, वगैरह वगैरह फालतू बातें करते हैं। ये सब फिर ना इस्लाम को सामने ले आते हैं। मैं इस बात से बिल्कुल भी एग्री नहीं हूँ। अगर इतना ही सच्चाई है लोगों के अंदर, इतना ही ईमानदारी है, बहुत अल्लाह पे, अल्लाह के रसूल पे, सुन्नत पे चलने का है, तो फिर आप पहले नमाज़ पाबंदी से पढ़ें और हर एक काम करें जो हमारे नबी करते थे, हमारे नबी की ज़िंदगी को जिए, हमारे नबी जैसे रहते थे उनकी सुन्नत को फॉलो करें, बहुत अच्छे से करें ना, बहुत ईमानदारी से अपना रिश्ता निभाएं, बीवी बच्चे। उसके बाद अल्लाह ने हुक्म दिया है, अगर इजाज़त दी है, सॉरी हुक्म मैं बार बार नहीं बोल सकती क्योंकि अल्लाह ने हुक्म नहीं दिया है, सिर्फ इजाज़त दी है। हुक्म का मतलब हो जाता है कि आपको करना ही है, है नहीं एनी हाउ कैसे भी। अल्लाह ने नमाज़ का हुक्म दिया है कि हमें हर हाल में नमाज़ पढ़ना है, वो तो हम नहीं करते हैं। वो हमारे मुसलमान और हमारे नौजवान जो भी जो चार शादी की जो बहुत बात करते हैं, डंका पीटते हैं, वो तो हुक्म को तो पहले नहीं मानते। हाँ, इजाज़त दी है अल्लाह ने कि चलो आदमियों के अंदर है इतना है कि आदमी कर सकते हैं, दो चार शादी कर सकते हैं, अगर आप इंसाफ कर सको तो। ऐसा नहीं है कि आप एक को करो, दूस पहल पहली को छोड़ दो, फिर दूसरी कर लो, फिर दूसरी को भी छोड़ दो, बस आप छोड़ते जाओ करते जाओ, ऐसा नहीं है। आप निभाओ, निभाने का तरीका भी हमारे नबी ने सिखाया है कि कैसे निभाते थे। आप इंसाफ करो, इंसाफ कर सकते हो तो शादी करो, नहीं कर सकते इंसाफ तो छोड़ दो। आप फिर खुदा के यहाँ, अल्लाह के यहाँ पकड़ में आ जाओगे। पर ये ये किसी को नहीं पता है। तो पहले समझ लो ना, दीन की जानकारी अच्छे से ले लो, फिर चार शादी के बारे में बातें करो। पर नहीं, बस हम हमारे नबी ने किया चार शादी, हमारे नबी ने चार नहीं ग्यारह शादी की हैं। कैसे रखें वो और कैसे ज़िंदगी जिए वो, उनको पढ़ो समझो। उसके बाद आजकल के लोग जो चार शादी बोलते हैं ना, ये उनके लिए है। पहले समझो उसके बाद करो। आप चार चार क्या ग्यारह शादी आप कर लो, दस शादी कर लो, आप कर लो, आपको कोई नहीं रोकेगा। आप मर्द जात हो, आदमी जात हो, कौन रोक रोक सकता है? औरत हम तो ऐसे भी मजलूम होते हैं, कमज़ोर होते हैं, हमें नहीं चाहिए। आप कर लो, खुशी से करो और खुश रहो, लेकिन पहले समझो, उसके बाद करो। मैं इसलिए ना मैं ख़िलाफ़ हूँ। लोगों को लगता है कि मैं आज लोग मेरे, मेरी बात सुन के फतवा लागू कर देंगे मेरे ऊपर कि चार शादियों का मतलब ये ख़िलाफ़ क्यों है? और ऐसा बोल रही है, अल्लाह ने जब इजाज़त दी है तो तो मैं हूँ ख़िलाफ़, क्योंकि आजकल का मुझे समझ में नहीं आता है। इतने साल हम दें, अठारह बीस साल हम रहें, बच्चे घर, सास ससुर पूरे घर को संभाले, ज़िम्मेदारी मतलब हर चीज़ इतने साल देने के बाद हमसे अंडरस्टैंडिंग नहीं मिलती, लेकिन बाहर में, बाहर अंडरस्टैंडिंग इन लोग की अच्छी मिल जाती हैं और हमारी अंडरस्टैंडिंग अच्छी मिलती है, हम लोग एक दूसरे की क्लास के हैं और फिर हमसे फीलिंग्स नहीं जुड़ती है, हमसे फीलिंग्स ख़त्म हो जाती है, फीलिंग्स तो कहीं और जुड़ जाती है तो हमसे तो ख़त्म ही हो जाएगी ना।
और इतना अच्छे।
तो ये सब बातें हैं। और फिर फिर शादी का बता देते हैं कि हमको शादी करनी है, शादी करना कौन सा गुनाह है, तो कोई गुनाह नहीं है, जाओ ना कर लो, एक क्या एक सौ शादी कर लो, चार क्या चार सौ शादी कर लो, जाओ करो और खुश रहो। पर तरीका जो है, जो मुझे मुझे नहीं लगता है सही। आजकल के नौजवानों जो शादी के, शादी का जो बोलते हैं ना, उसके मैं ख़िलाफ़ हूँ। किसी को अच्छी लगे मेरी बात या बुरी लगे, उसके मैं ख़िलाफ़ हूँ, क्योंकि ये सही नहीं है। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि आप छोड़ दो, हुकूक अदा नहीं करो और शादी पे शादी करते जाओ, इसके लिए मैं ख़िलाफ़ हूँ। आप मुझे कोई अच्छा बोले या बुरा बोले, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये थी मेरी बात। एक भाई का कमेंट आया था मेरे पास, तो उन्होंने बहुत ये करते, आप क्यों ऐसा बोल रही हैं, ऐसा वैसा, तो बहुत लंबा चौड़ा उनका कमेंट था। तो मुझे लगा कि मुझे देना चाहिए जवाब कि ठीक है, वो उन्होंने भी बात सही की थी, उनकी बात मुझे इतनी बुरी नहीं लगी, वो भी शरीयत के हिसाब से की थी, उनके उनके पास अच्छी जानकारी होगी शायद, इसलिए उन्होंने की। लेकिन सबके पास नहीं रहती है, कुछ जाहिल लोग भी होते हैं, सिर्फ ना चार शादी का बस जानते हैं, डंका पीटते हैं, बाकी उन लोगों को नॉलेज कुछ नहीं होती है चार शादी का मतलब क्या है। तो बस यहाँ पे ना भाई आ गया था, मुझे जाना था रिलायंस कुछ सामान लाने के लिए घर का। तो मैं भाई को बोली चलो बाबू शाम हो गई है, मैं खाना ही बना ली थी, तो थोड़ा सा आते हैं लेकर के कुछ कुछ सामान है। तो यहाँ पे हम लोग बस निकल गए थे मार्केट के लिए। तो देखिए ठंड बहुत है यहाँ, अच्छी खासी ठंड पड़ रही है रायपुर में। ऐसे तो हर जगह ही ठंड पड़ रही है, अभी ठंड का मौसम है तो अच्छा भी लगता है, और बहुत ज़्यादा नहीं है। एक्चुअली में गाँव से ज़्यादा तो नहीं है, गाँव में बहुत ठंड रहती है, तो गाँव की ठंड तो बहुत याद आती है हम लोग को, क्योंकि पिछली बार हम लोग गाँव गए थे ना, तो वहाँ तो मज़ा आ गया था, ठंड हिल गए थे हम लोग। तो बस हम लोग यहाँ पे आ गए और कुछ कुछ सामान लेने थे, ज़्यादा कुछ तो नहीं लेना था मुझे। ऐसे मैं सामान बीच बीच में लेते रहती हूँ, हर दो चार दस दिन पे जो चीज़ ख़त्म जैसे जैसे होता है ना वैसे वैसे मैं ले लेती हूँ, वैसे वैसे पैसे मिलते हैं जैसे हिसाब से, तो उसी हिसाब से मैं चला तो यहाँ पे आ गई। तो बच्चे बहुत एक्साइटमेंट थे कि मम्मी क्या लाए क्या लाए, कुछ खाने का लाए नहीं, तो मैंने ध्यान ही नहीं दी, भूल गई मैं लाना इन लोगों को नाश्ता शाम में बना के दी थी और मैं कुछ लाना ही भूल गई बच्चों के लिए। तो फिर मैं बोली चलो जल्दी से सामान को रख देते हैं।
फिर मुझे नमाज़ भी पढ़ना है ईशा की और टाइम हो गया था। पहले मैं बोली सब हटा देते, सामान को जमा देते। तो यहाँ पे कुछ ज़रूरत का सामान जो था, हैंड जैसे हैंड वॉश हो गया और ख़त्म हो गए थे हैंड वॉश हैंड वॉश लगते ही हैं। एक बार ले दो तीन महीना चल जाता है। फिर एक चाय छन्नी मुझे अच्छा दिखा तो मैं ले ली, मैं चलो रख लेते एक ले करके। घर में काम ही आता है, चाय छन्नी टूट जाता है, ख़राब हो जाता है, दो तीन रहना चाहिए। और हार्पिक ख़त्म हो गए थे टॉयलेट के लिए। कॉलगेट, सरसों तेल ले ली मैं, सरसों तेल ठंड में बच्चों लोग के हाथ पैर में, सर में सरसों तेल ही लगाती हूँ। यहाँ पे हिट ले ली थी, हिट का जेल वाला ले थी मैं, क्योंकि कॉकरोच ना बहुत हो गए, बेबीज़ कॉकरोच ना बहुत ज़्यादा भर गए किचन में, नमी के कारण ना किचन में आ ही जाते हैं और मैं बहुत परेशान रहती हूँ। हिट वाला स्प्रे भी लगाई हूँ, उसके बाद भी ना पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हुए, अभी भी हैं, तो मैं उसको डालूँगी, देखती हूँ उससे शायद ख़त्म हो जाए। तो बस यहाँ पे जोया को बोली बेटा थोड़ा हेल्प कर दो मेरे, सब सामान को किचन में चलो छोड़ दो और फिर जमा देते, ज़्यादा कुछ तो था नहीं तो इतना ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं, जम जाएगा मैं बोली। फिर सबको ले गई और किचन में फिर जमाई मैं, शक्कर को रख रख दी थी, शक्कर ले ली थी मैं, शक्कर ज़्यादा भी ले लेती ठंड के समय ना चाय ज़्यादा बनते हैं ना तो दो तीन किलो शक्कर ले लेती हूँ कि चल जाएगा दो तीन महीना महीना भर, अब महीना भर नहीं भी चलेगा तो तो तीन किलो चल ही जाता है, क्योंकि मैं ही थोड़ा ज़्यादा चाय पीती हूँ और तो कोई नहीं है। अभी कुछ मीठा बना देती हूँ, बच्चे अभी है ठंड का समय तो गाजर वाजर बना देती हूँ, हलवा गाजर का, तो शक्कर लग जाते ज़्यादा। बस यहाँ पे भाई के लिए मैं चाय बनाई, भाई को बोली कि तुम उसको देती हूँ चाय, क्योंकि पी के नहीं गए थे, तो आने के बाद मैं उसके लिए चाय बनाई। और ये था मेरा आज का ब्लॉग, और मेरा कुछ ऐसा मकसद किसी को तकलीफ़ पहुंचाने का नहीं था। आ, अगर किसी को मेरी बात बुरी लगी हो तो सॉरी, बस जो मेरे अंदर है, जो मेरी लाइफ में जो मैं झेली हूँ इतना कुछ ना इतने साल में, जो मेरे ऊपर बीती है ना, वही मैं बता रही हूँ। और ये सब बातें हर कोई नहीं समझ सकता, किसी की फीलिंग्स को, किसी के दर्द को ना कोई नहीं समझ सकता, जिस पे बीतती है ना वही समझता। मैं इतने करीब से, मतलब मैं इतना कुछ झेल करके अपनी लाइफ में यहाँ तक आई हूँ, तो मुझे लगता है मैं समझ सकती हूँ किसी का दर्द। किसी बहन ने मुझे कमेंट करते हैं तो मुझे बहुत तकलीफ़ होती है उनका कमेंट्स पढ़ के, तो बस इसीलिए मैं अपनी राय और अपना, और ये सब कोई मैं व्यूज़ पाने के लिए नहीं कर रही हूँ। और बस जो मेरी लाइफ है, जो मेरी ज़िंदगी है, जो रियल है, बस वो अपना दर्द बताने, मतलब बता रही हूँ मैं, और अपने जो भी प्रॉब्लम है, बस यही है मेरी लाइफ। और बस आप सबका प्यार और सपोर्ट चाहिए मुझे, और आप सब अपनी अपनी राय कमेंट्स करके ज़रूर बताना कि आप सबको मेरी वीडियो कैसी लगती है। कुछ गलती होती होगी मुझसे भी तो, क्योंकि अभी मैं न्यू हूँ और मुझे कुछ ज़्यादा आइडिया नहीं है, मुझे तो कुछ भी नहीं आता है। मैं बार बार ये बात बोलती हूँ, मुझे कुछ भी नहीं आता है, बस आप सबका प्यार और सपोर्ट रहेगा तो इंशाअल्लाह मैं बहुत आगे तक अपना, मतलब है मेरा एक, मेरे अंदर एक जुनून है और करने का जज्बा है कि मैं इंशाअल्लाह मैं आगे तक जाऊँ करूँ। बस आप सबका प्यार सपोर्ट चाहिए। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।